नमस्कार, मल है तो कल है। जी हाँ, ये शब्द सुन सुन के बोर हो गए होंगे, बट हम जब तक मल की सभी प्रॉब्लम ठीक नहीं कर देते तब तक रुकेंगे कैसे। तो चलो, मल है तो कल है इस लेक्चर सीरीज में आज हम बात करेंगे ऐसे लोगों के बारे में या ऐसी प्रॉब्लम के बारे में जो कि बहुत सारे लोगों को देखने मिलती है। कई लोग होते हैं जो ये आपको बोलते हुए मिलेंगे कि हमारा मल है ना बंद के नहीं आता, मल बंद के नहीं आता, पतला सा मल होता है, पानी जैसा होता है, कुछ लोग बोलते हैं खीर जैसा होता है, या चिप एकदम थोड़ा सा मल में बिल्कुल भी बंधा हुआपन आता है नहीं। ये प्रॉब्लम कई सारे लोग बोलते हैं, जिसे कि आयुर्वेद में द्रव प्रवृत्ति बोला है कि मल में से ज़्यादा पानी जैसापन जा रहा है पर मल का जो बंधा हुआ स्वरूप आना चाहिए वो नहीं आ रहा है। अगर इस तरीके की तकलीफ है तो उसमें क्या करना चाहिए, वो पूरी की पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का ओझा आयुर्वेद में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में। और आज हम बात कर रहे हैं ऐसे लोगों के बारे में जिनका जो मल है वो बहुत पानी जैसा पतला आता है, या ऐसे कहें कि लूज मोशंस की भी कभी कभी तकलीफ हो जाती है। तो हमने आपको ब्रिस्टल चार्ट दिखाया था और उसमें मल के अलग अलग टाइप बताए थे। आयुर्वेद में भी अलग अलग मल प्रवृत्ति कई सारी अलग अलग बीमारियों में बोली है। उसमें से एक प्रॉब्लम ये होती है कि कई सारे लोगों को जो मल होता है वो एकदम पतले पानी जैसा मल होता है। बहुत बार नहीं होता, समझो दिन में दो या तीन ही बार हो रहा है, पर वो जब भी, भी मल त्याग के लिए जाते हैं तो उनका जो मल है वो एकदम पानी जैसा होता है। और ये पानी जैसा होने के कारण कई बार ऐसा हो जाता है कि उनकी मल की जो रोकने की कैपेसिटी, होल्डिंग कैपेसिटी बहुत कम हो गई रहती है, तो कई बार कपड़े खराब हो जाना, इस तरह की भी प्रॉब्लम देखने मिलती है। तो सबसे पहले ये ऐसा होता क्यों है? तो जब ज़्यादा आपको पतला पानी जैसा मल आ रहा है, मल में बंधापन नहीं आ रहा है, दो से तीन चीज़ें इंडिकेट करती हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये इंडिकेट करती है कि आपकी बॉडी में जो अर्थ एलिमेंट है, मिट्टी है, पांच महाभूत से पूरा शरीर और ब्रह्मांड बना है। और आयुर्वेद में ऐसे कहा गया है कि भाई जो ब्रह्मांड में है वो शरीर में है और जो शरीर में है वो ब्रह्मांड में है। क्लियर? सो जब भी, भी बहुत ज़्यादा पानी बढ़ जाएगा तब क्या होगा? तो आप देखिए अर्थ एलिमेंट कम हो जाता है। सो आपकी बॉडी में कहीं ना कहीं अर्थ जो है एलिमेंट है, मिट्टी जो है वो कम होने लग गया। ऊपर से अपान वायु का आप कॉम्बिनेशन देखेंगे, हमारे शरीर में पांच वायु है, हर चीज पांच महाभूत से बनी है, पंच भौतिक संगठन जिसे आयुर्वेदिक शब्दों में कहते हैं। वो क्या है? तो अपान वायु जो बनी है वो अर्थ और एयर से बनी है, मतलब उसके अंदर मिट्टी और वायु, ये दो चीजों का कॉम्बिनेशन होकर अपान वायु बनती है। इसलिए अपान वायु में गंध आती है, क्योंकि गंध ये पृथ्वी महाभूत का विशेष गुण है। अब आप बोलेंगे ये गंध, द्रव, ये सब क्या है?
तो जो भी भाई स्मेल आती है आपको नेचर में कहीं भी स्मेल आती है तो समझ जाओ उसके अंदर अर्थ एलिमेंट है। क्लियर? चलो, सो अपान वायु के अंदर अगर अर्थ एलिमेंट कम होगा तब ये प्रॉब्लम हो सकती है। या सेकंड, किसी भी कारण से वो व्यक्ति बहुत ज़्यादा लिक्विड डाइट ले रहा है, बहुत पानी वाली चीज़ों का यूज़ कर रहा है, या उनके साथ ज़्यादा देखे जाता है जो कि सुबह उठ के बिना प्यास पानी पीने की जिनको आदत है, या हाइड्रेशन के नाम पर प्यास नहीं लगी है तो भी पानी पीने की आदत है। कई सारे लोग होते हैं कि सुबह उठ के दो से तीन ग्लास पानी, फिर ये वाला जूस, वो वाला जूस, फिर वो चुकंदर, बीट वीट ये सबको करके जूसेस पी लेना। तो बहुत ज़्यादा जब लिक्विड लेने की जिनकी आदत होती है, तो जब भी भी पांच महाभूत होते हैं तो उसमें से अगर आप बहुत ज़्यादा जब द्रव लेंगे तो वो अर्थ एलिमेंट को वीक करने का काम करता है। तो जो भी लोग बहुत ज़्यादा लिक्विड डाइट लेने की आदत है या जिनकी जठर अग्नि वीक है, उन सब के साथ ये चीज़ें देखने मिलेगी। तो आज सबसे पहले अगर आपको अति लिक्विड या बहुत ज़्यादा सूप, बहुत ज़्यादा जूस, बहुत ज़्यादा पानी, ऐसी चीज़ें पीने की आदत है तो वो आपको कट डाउन करना चाहिए, कम करना चाहिए। तो इसके इलाज में क्या कर सकते हैं? सिंपल सी बात, एक चीज समझ में आया भाई, अर्थ एलिमेंट बढ़ा दो, सुखाने की पावर फिर से बढ़ा दो, तो जो मल के अंदर जो इतना ज्यादा गीलापन है वो चला जाएगा। पृथ्वी महाभूत क्या है? पृथ्वी महाभूत रूक्ष है नेचर में, हर एक महाभूत के अलग अलग गुण होते हैं। ये जो स्निग्धता है ना, वो वाटर एलिमेंट के अंदर ज्यादा होती है। कभी बैठेंगे तो बात करेंगे पंच महाभूत के बारे में भी। अभी समझ लीजिए कि हमें अर्थ एलिमेंट बढ़ाने पे फोकस करना है या पानी सुखा देना है ताकि मल जैसा वो बन के आने लग जाए। ठीक है, आप जैसे कि जानते हैं आपकी जो बड़ी आंत होती है वो बड़ी आंत आपके जो पानी होता है, आपके जो मल में जो पानी होता है उसको सुखाने का काम करती है। ठीक है, और जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है वो एब्जॉर्प्शन करता है। सो अर्थ एलिमेंट बढ़ाने के लिए हम दो चीज़ें लेंगे यहाँ पर। वो दो चीज़ें क्या है? पहली तो एक बहुत कॉमन चीज़ है जो आसानी से मिल जाती है, उसका नाम है बेल का फल। जी हाँ, बेल के फल आते हैं, बेल का फल आपको ले लेना है। ये बेल का फल आप कच्चा वाला मिल जाएगा तो और कई गुना ज़्यादा अच्छा, कहीं भी फोड़ के उसकी चटनी बनाकर यूज़ कर सकते हैं। तो समझ लो बेल का फल हमने दो ग्राम ले लिया, उसका पाउडर करके उसकी चटनी करके दो ग्राम ले लिया। और दूसरी चीज़ हमें जो इसमें यूज़ करनी है वो है आम का जो आम होता है, आपने कहावत सुनी होगी, आम के आम गुठलियों के दाम। तो भाई गुठलियों के दाम मतलब यहाँ पर वो आम की गुठली यूज़ आएगी। गुजरात में कई जगह हमने देखा है कि लोग आम की जो गुठली होती है उस गुठली का अचार वचार बनाकर यूज़ करते हैं। या हमारे यहाँ तो हमारे घर में अभी भी मुंबई में ऐसे होता है कि।
जो आम आता है, आम खाने के बाद उसकी जो गुठली होती है उसको पानी में उबालते हैं। पानी में उबालने के बाद उसको फोड़ के उसके अंदर का जो गिरी, मज्जा, बीज जो भी बोले, उसको निकाल कर खाने की परंपरा है। क्यों परंपरा है? उसे खाएंगे ना, वो कषाय रस का होता है। कषाय रस किससे बनता है? वायु और पृथ्वी महाभूत से। तो बेल के फल का, बेल का फल ले लिया और आम का जो गुठली होता है उसको फोड़ के आम का जो गिरी या बीज जो भी बोले आप, ये दोनों चीज़ों को सेम मात्रा में ले लेना है। दो दो ग्राम या तीन तीन ग्राम, ये दोनों मात्रा में चल जाएगा। आजकल तो मार्केट में ये सूखा हुआ भी मिलता है या इसका बनाए बनाए पाउडर भी मिल जाते हैं। तो ये दोनों चीज़ें आपने ले ली। इसके अंदर मिलाना है शहद। शहद क्यों मिलाना है? क्योंकि शहद है ना, कफ पे सबसे अच्छा काम करता है और शहद भी रूक्ष है नेचर में, तो वो भी सुखाने में मदद करेगा। तो तीनों चीज़ें हमारे पास इस कॉम्बिनेशन की हुई जो कि सुखाने में ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। तो बेल का फल, आम के जो गिरी है वो, और शहद, और इसके अंदर मिश्री, ये चारों चीज़ें समान मात्रा में मिलाकर एक अच्छा सा पेस्ट बनाना है और खाना खाने के पहले या खाना खाते समय बीच में ले लेना है। सुबह, दोपहर, शाम, दिन में तीन बार भी इसे ले सकते हैं। तो ये जब कॉम्बिनेशन आप लेंगे तो जो भी एक्स्ट्रा आपके मल में पानी जा रहा है वो पानी सूखने में मदद करेगा। दूसरा एक और चीज़ ये कर सकते हैं, जीरा का पानी पी सकते हैं। जीरा क्या करेगा, तो जीरा एक मूत्रल औषधि है, वो यूरिन की मात्रा बढ़ा देती है, पर जो मल के अंदर एक्स्ट्रा पानी जा रहा है उसे रोकने का काम करती है। तो आप जीरा ले सकते हैं 20 ग्राम, 2 लीटर पानी में उबाल कर 1 लीटर करके दिन भर ये पानी पीने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और एक चीज़ आएगी जो कि सुखाने में बहुत ज़्यादा फायदेमंद काम करती है, वो क्या है? नागरमोथा, मुस्ता, नाम सुना होगा, इसके ऊपर वीडियोस भी डाले हैं। नागरमोथा के अंदर भी यही विशेष पावर है कि वो सुखाने में मदद करती है। तो 20 ग्राम नागरमोथा 2 लीटर पानी में डालकर उबालकर 1 लीटर करके ये पीने के लिए यूज़ कर सकते हैं। खाने में रोटी, गेहूं की रोटी छोड़ के ऐसी चीज़ें यूज़ करना चाहिए जो कि सूखने में मदद करती हैं, क्योंकि मल में ज़्यादा पानी जा रहा है ना। तो जो मिलेट्स हैं आपके, जैसे कि ज्वार है, बाजरा है, या फिर जौ है, बार्ली है, रागी है, नाचनी है, इस तरह की चीज़ें आप खाना चालू करेंगे। और बिटर टेस्ट वाली जो सब्जियां हैं, जैसे कि करेला है, परवल है, ये सारी चीज़ें बिटर टेस्ट कैसे बनता है? आकाश प्लस वायु महाभूत से। तो ये और ज़्यादा जो गीलापन पानी का है वो सुखाने में मदद करेगा। तो इस तरह की आप चीज़ें यूज़ करेंगे तो ऐसे सभी लोग जिनको मल में बहुत पानी जैसा आता है या बहुत लिक्विड जाता है, उसे सूखने में मदद मिलेगी। तो आज का वीडियो उन सभी के लिए था जिनको कि मल में बहुत ज़्यादा वाटर जाने की तकलीफ़ है या बहुत पानी जैसा मल होता है, वो इन सारी चीज़ों का प्रयोग जब तक मल बंद के नहीं आने लगता तब तक कर सकते हैं। जब बंद के आने लगेगा तब बंद कर देना।
तो ये था आज का वीडियो, मल है तो कल है, ये लेक्चर सीरीज़ आपको कैसी लग रही है, इसमें आप और क्या डिटेल्स जानना चाहते हैं, क्या और नए टॉपिक्स के बारे में आप जानकारी चाहते हैं, ये वीडियोस कैसे लगे, इन सारी चीज़ों के ऊपर आप बिंदास मन खोल के आप कमेंट्स कर सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।